आज मैं आपके साथ गोलगप्पे वाले पानी की रेसिपी को लेके आई हूँ। ये पानी दो तरह से मैं बनाई हूँ, एक खट्टा और मीठा पानी और दूसरा तीखा और चटपटा पानी। दोनों ही पानी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और इसे आसानी से बनाया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इस पानी को। इस पानी को बनाने के लिए सबसे पहले एक मसाला बना के रेडी करेंगे। तो मसाले में एक पैन में दो बड़े चम्मच जीरा लेंगे और जितना जीरा लेंगे उतना ही सौंफ लेंगे। तो दो बड़े चम्मच जीरा, दो बड़े चम्मच सौंफ। जीरा और सौंफ को ऐड करने के बाद आठ से दस काली मिर्च लेंगे और इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके थोड़ा देर के लिए भून लेंगे। जैसे ही मसाले से खुशबू आएगी गैस को ऑफ़ कर लेंगे और ऑफ़ करने के बाद मसाले को जार में डाल के पीस लेंगे। इसे दरदरा पीसेंगे, एकदम से बारीक नहीं पीसेंगे। तो ये हमारा मसाला बन के रेडी हो चुका है, जिसका यूज हम पानी में करेंगे और दोनों पानी को बनाते समय करेंगे। तो ये हमारा मसाला बन के रेडी हो चुका है। तो गैस पे एक दूसरा बॉल रखेंगे। इस बॉल में हंड्रेड ग्राम इमली डालेंगे। सौ ग्राम के करीब इमली है ये। इमली को ऐड करने के बाद दो कप पानी डालेंगे। पानी को ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसे मिक्स करते हुए एक बॉयल आने देंगे। जैसे ही इमली में एक उबाला आएगा गैस को ऑफ़ कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इमली को गर्म पानी में एक से दो घंटे के लिए सोक भी कर सकते हैं या फिर पूरी रात सोक कर सकते हैं। अगर आप इमली को सोक करके रखेंगे तो ये करने की ज़रूरत नहीं है, इस प्रोसेस को आपको करने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन मैंने इमली को पहले सोक नहीं किया था तो इसलिए मैं इसे गर्म पानी में एक बॉयल आने तक पका ले रही हूँ। जैसे ही एक उबाल आएगा गैस को ऑफ़ कर लेंगे और ऑफ़ करने के बाद इमली को स्ट्रेनर के ऊपर छान लेंगे। इसका पूरा पल्प निकाल लेंगे इमली का। तो इमली को ऐसे मिक्स करते हुए छान लेंगे और इमली का पल्प निकाल लेंगे। इस बॉल को फिर से गैस के ऊपर रखेंगे और गैस के ऊपर रखने के बाद एक कप पानी और डालेंगे। पानी को ऐड करने के बाद इसे बॉईल करेंगे और बॉईल करने से पहले इसमें थोड़ा सा गुड़ मैं डाल रही हूँ। हाफ कप के करीब गुड़ है ये। गुड़ को ऐड करने के बाद गैस को ऑन कर लेंगे और ऑन करने के बाद गुड़ को मेल्ट कर लेना है। जैसे ही एक बॉयल आएगा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और मेल्ट होने के बाद इसमें थोड़ा सा रेड चिली डालेंगे, जिससे कि इसका flavour अच्छा आएगा। थोड़ा सा ये तीखा लगेगा, मीठा और तीखा भी लगेगा। तो थोड़ी सी रेड चिली को ऐड करने के बाद गैस को ऑफ़ कर लेंगे। रेड चिली को ऐड करने से इसका कलर भी अच्छा आता है और flavour भी अच्छा आता है। तो दोनों को मिक्स करके गैस को मैंने ऑफ़ कर लिया।
उसके बाद एक चटनी बना के रेडी करेंगे। तो थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा सा पुदीना पत्ता, इन दोनों को जार में डाल लेंगे। दो हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक, यानी एक इंच अदरक। अदरक को ऐड करने के बाद इसे पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना लेंगे। तो सबसे पहले गोलगप्पे के लिए इमली की मीठी वाली पानी बना के रेडी करेंगे। तो जी इमली का पल्प हमने पकाया था, उसमें सफ़ेद वाला नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक बड़ा चम्मच जो मसाला भुने थे वो डालेंगे, एक चम्मच चाट मसाला और थोड़ा सा काला नमक। इन सारे चीज़ों को मिक्स करने से पहले एक चम्मच मैं बूंदी डाल रही हूँ। बूंदी को ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और ये हमारा गोलगप्पे के लिए मीठा पानी बन के रेडी हो चुका है, जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। अब बनाएंगे हरी वाली पानी। तो हरी वाली पानी को बनाने के लिए जो चटनी बना के रेडी किए थे उसे ऐड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इस चटनी को छान भी सकते हैं, स्ट्रेनर के ऊपर छान के उसके बाद इसे ऐड करें। तो इसमें मैं एक से डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। पानी को ऐड करने के बाद सफ़ेद नमक, सफ़ेद नमक को ऐड करने के बाद थोड़ा सा काला नमक, काला नमक के बाद जो मसाला बनाए थे वो एक चम्मच, थोड़ा सा चाट मसाला और चाट मसाला को ऐड करने के बाद दो बड़े चम्मच इमली का पल्प मैं डाल रही हूँ इसमें। इन सारे चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा बूंदी ऐड कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद ये हमारा दोनों पानी बनके रेडी हो चुका है। दोनों पानी का टेस्ट बहुत ही अच्छा है। एक का flavour मीठा और खट्टा है, दूसरे का flavour तीखा और चटपटा है। तो आपने देखा कि दोनों पानी को बनाना कितना आसान है। आप इसे गोलगप्पे के साथ एंजॉय कर सकते हैं।